आने वाले दिनों में दिल्ली एनसीआर में मौसम का क्या हाल रहने वाला है, बात करते हैं सीनियर साइंटिस्ट चरण सिंह जी से। सर, आज तो हल्की फुल्की धूप निकली है, क्या लगता है दो चार दिन में क्या मौसम का रहने वाला है?
देखिए, सबसे पहले हम बताएँगे अगले 24 घंटे के लिए तो एनसीआर दिल्ली में छुटपुट बादलों के साथ में जो बूंदाबांदी की संभावना अगले 24 घंटे है, बाकी लगातार बादल नहीं रहेंगे। इसी तरह का पूर्वानुमान नॉर्थ वेस्ट इंडिया के कुछ हिस्सों में है। जहाँ तक खास तौर से तापमान की बात है तो तापमान जो सुबह के तापमान थे देख रहे हैं कि धीरे धीरे अब बढ़ रहे हैं और आज तापमान एनसीआर दिल्ली में आठ से नौ के आसपास आ चुके हैं। वहीं पंजाब, हरियाणा, यूपी में भी कुछ तापमान बढ़ गए हैं, जिनसे जो कोल्ड वेव की स्थिति थी उससे काफ़ी राहत मिल चुकी है। लगभग ऑलमोस्ट जो शीतलहर थी ख़त्म हो चुकी है। वहीं अगर हम दिन के तापमान तापमानों की बात करें तो दिल्ली एनसीआर में भी तापमान 18 से 20 के आसपास चल रहे हैं। हम चार से पाँच दिन की अगर बात करें तो तापमान इसी तरह से आठ और दस के बीच में, आठ और नौ के आसपास बने रहेंगे अगले पाँच से सात दिन। और वैसे उम्मीद ये है कि तीन दिन तो आठ से दस रहेंगे ही, उसके बाद थोड़ी सी कमी आके ये पाँच और छः के आसपास में सुबह में पहुँच जाएँगे। और उस समय परंतु उम्मीद है कि जो कोहरा है वो घना नहीं रहेगा, हल्का फुल्का कोहरा सुबह में रहेगा। तो कुल मिला के कहेंगे कि जो ये पहला वीक हमारा गया है दिसंबर का, इसमें जो ठंड पड़ी है उस तरह की ठंड की अभी फ़िलहाल आने वाले वीक में संभावना नहीं है।
जिस तरीके से आपने बताया कि हल्की फुल्की 24 घंटे में बारिश देखने को मिल सकती है, तो टेम्परेचर नीचे जाएगा?
नहीं, देखिए, जब भी बारिश होती है ख़ास तौर से सर्दी के समय में, तो बरसात के समय में तापमान नीचे नहीं जाता है, बल्कि तापमान सामान्य से ऊपर की तरफ रहता है। अगर अभी हम बात करें तो सामान्य से आज दो डिग्री ज़्यादा था तो एक दो डिग्री सामान्य से ज़्यादा ही रहेगा, यानी कि आठ नौ के आसपास रहेगा। बरसात होने से तापमान कम नहीं, हालाँकि जब बरसात चली जाएगी उसके दो दिन बाद तापमानों में कमी आएगी, जो फिर से एक बार पाँच और छः डिग्री सुबह के आ सकते हैं, पर उस तरह की शीतलहर की संभावना नहीं है जैसी आपने पीछे अभी देखी है।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे चरण सिंह जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि आने वाले चार पाँच दिनों में जिस तरीके से ठंड पिछले हफ्ते हमने देखी थी, कोहरा देखा था, उससे दोनों से राहत मिलने की संभावना मौसम विभाग के द्वारा जताई जा रही है। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, NewspointTV.